तो जैसे कि अब john cena का जो कि Career है वो दिनों में ही रह चुका है, अब जो कि वो सालों में नहीं रहा। जल्द ही जो है john cena रिटायरमेंट ले सकते हैं और वो पार्ट टाइमर तो ऑलरेडी हो चुके हैं। तो आज हम उनके Career की जो कि है सबसे वीकेस्ट मोमेंट के बारे में बात करने वाले हैं। तो आप देख रहे हैं Wrestle Guru और मैं हूं हरमन। चलिए वीडियो में चलते हैं। तो मेरे हिसाब से तो वैसे तो john cena के Career में बहुत सारी वीकेस्ट मोमेंट आई थी, जैसे कि john cena को नए नए स्टार्स बनाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता था WWE की तरफ से। जैसे कि केविन ओवेंस आए थे तो केविन ओवेंस ने आते ही john cena को पहले पेपर व्यू में हरा दिया था। शायद वो मनी इन the bank था, मैं इतना ज़्यादा श्योर नहीं हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरानी बात है। पर अगर हम इस चीज़ के बारे में एट the point बात करें तो उसके बाद जैसे कि roman reigns को जब जितवाया गया था नो मर्सी पर बहुत बुरे तरीके से john cena हारे थे, जो कि एक बहुत वीक मोमेंट थी। उसी के साथ रेसलमेनिया 28 पर ऐसे कुछ जो कि बड़े बड़े जो कि मोमेंट रहे हैं उनके Career पे काफी ज्यादा बेकार रहे हैं। बट जब मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा जो कि बेकार मोमेंट WWE ने किया और सिर्फ इसी से मैटर नहीं करता क्योंकि वो जो थी वो बिल्कुल फेक था और वैसा हो नहीं सकता था, तो वो था AJ Styles versus John Cena. John Cena करीब 2 या 3 बार स्टार्टिंग में ही एजे स्टाइल्स से हार गए और ऐसा होना बहुत ज्यादा मुश्किल था because जैसे कि हमें पता है अगर john cena स्मैकडाउन लाइव पर अगर एजे स्टाइल्स को हरा सकते हैं तो उनके लिए इतना ज्यादा हारना इम्पॉसिबल है। WWE को ऐसे करना चाहिए था, कम से कम एक विक्ट्री तो john cena को देनी चाहिए थी। इस टाइम पर john cena के फैंस थे वो बहुत ज्यादा हैरान थे क्योंकि हमें पता था कि पहले WWE जो ऐसा ही करती है, सबसे पहले जो कि एजे स्टाइल जीत गए, हमें पता था, सबने प्रेडिक्ट कर दिया था कि एजे स्टाइल ही जीतने वाले हैं। बट उसके बाद जब नेक्स्ट जो कि मैच था उनके साथ, यानी कि नेक्स्ट पेपर व्यू में, वहां पर जब दोबारा से एजे स्टाइल जीत गए, जो कि john cena के फैंस को बहुत ज्यादा धक्का लगा था और जहां पर WWE ने john cena के कैरेक्टर को बहुत ज्यादा फेल कर दिया। अगर मुझे नंबरिंग करनी हो तो मैं सबसे पहले नंबर पर इसे रखूंगा और उसके बाद जो कि Roman Reigns versus John Cena match था वो, और उसके बाद Rock versus John Cena match. पर रॉक बहुत बड़े स्टार्स थे तो इस वजह से रॉक की जगह पर वहां पर पॉसिबल ही जो है केविन ओवेंस वाला मैच आ सकता है। हालांकि रूसी वगैरह जो कि रेसलर है वो अच्छी john cena को टक्कर दे सकते थे because जो कि john cena के जो है वो काफी ज्यादा हैवी वेट और हैवी वेट रेसलर जो कि होता है वो अच्छी टक्कर दे सकता है। बट ओवरऑल जो कि है सबसे ज्यादा john cena की फील्ड मोमेंट को रेसलिंग ऑब्जर्वर ने जो कि अवार्ड दिया है, अवार्ड नहीं वैसे जो कि बताने वाली बात होती है सिंपली, तो उन्होंने यही कहा है कि केविन ओवेंस, roman reigns और रॉक वाली जो चीजें होती है वो इतनी ज्यादा बड़ी नहीं थी, बट जो कि john cena ने एजे स्टाइल्स वाले केस के साथ किया था वो बहुत ज्यादा गलत था। तो बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए, अंत तक वीडियो देखी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दो। आप देख रहे हैं Wrestle Guru और मैं हूं हरमन।